सादर जय श्री कृष्ण मित्रों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने ही चैनल AstroGuru Ji में। मित्रों, यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को अवश्य दबाएं, जिससे हमारे अगले आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। आप नित्य नई नई ज्ञानवर्धक जानकारियां व राशिफल हमारे चैनल से प्राप्त करते रहें। तो मित्रों, आज आपको हम बताने जा रहे हैं मंगलवार की व्रत कथा, इसकी पूजा विधि और इसका महत्व। तो मंगलवार की व्रत कथा को श्रद्धा पूर्वक सुनने से, मंगलवार का व्रत करने से व्यक्ति को सुख समृद्धि की प्राप्ति होती है, सम्मान की प्राप्ति होती है। तो मंगलवार का व्रत सुख समृद्धि और सम्मान का सर्वोत्तम साधन है। इस व्रत को विधि पूर्वक करने और श्रद्धा पूर्वक कथा को सुनने से मंगल कामनाएं पूरी हो जाती है। मंगलवार का व्रत 21 सप्ताह तक किया जाता है। इस व्रत के करने से मंगल ग्रह की कुदृष्टि से सुरक्षा होती है, समस्त दोषों का, पापों का नाश होता है। मंगलवार को सूर्योदय से पूर्व बिस्तर से उठ करके, स्नान आदि से निवृत्त होकर के, अच्छे व स्वच्छ लाल वस्त्र पहन करके, लाल पुष्पों से हनुमान जी की श्रद्धा पूर्वक पूजा आराधना करना चाहिए। व्रत करने वाले को दिन में एक बार ही भोजन करना चाहिए। भोजन में गेहूं के आटे और गुड़ से बने खाद्य पदार्थ का सेवन करना चाहिए और पूजा के बाद व्रत करने वाले को मंगलवार की यह व्रत कथा श्रद्धा पूर्वक सुनना चाहिए। तो मंगलवार का व्रत नियमित रूप से करने वाले को हनुमान जी अपने समान वीर बनने का आशीर्वाद देते हैं और भूत प्रेत बाधाग्रस्त व्यक्तियों को मंगलवार का व्रत अवश्य ही करना चाहिए। जिन लोगों की जन्म कुंडली में मंगल ग्रह ठीक नहीं हो या मांगलिक दोष हो, उन्हें भी मंगलवार का व्रत श्रद्धा पूर्वक करना चाहिए और मंगलवार की यह व्रत कथा श्रद्धा पूर्वक सुनना चाहिए। तो मंगलवार की व्रत कथा इस प्रकार से हमारे धर्म ग्रंथों के अनुसार आती है कि ऋषि नगर में केशव दत्त नामक ब्राह्मण अपनी पत्नी अंजलि के साथ रहता था। केशव दत्त के घर में धन संपत्ति की कोई कमी नहीं थी। नगर में सभी केशव दत्त का सम्मान करते थे, लेकिन केशव दत्त संतान नहीं होने से बहुत ही चिंतित रहा करता था। उसकी पत्नी अंजलि भी संतान की चिंता में बहुत कमजोर हो गई थी। दोनों पति पत्नी हर मंगलवार को मंदिर में जाकर के हनुमान जी की पूजन किया करते थे। विधिवत मंगलवार का व्रत करते हुए कई वर्ष उनको बीत गए। वह ब्राह्मण बहुत ही निराश हो गया था, लेकिन उसने व्रत करना नहीं छोड़ा था। कुछ दिनों के बाद केशव दत्त हनुमान जी की पूजा के लिए जंगल में चला गया। उसकी पत्नी अंजलि घर में रह करके मंगलवार का व्रत करने लगी। दोनों पति पत्नी पुत्र प्राप्ति के लिए मंगलवार का विधि पूर्वक व्रत को करने लगे। कुछ दिनों के बाद अंजलि ने अगले मंगलवार को व्रत किया, लेकिन किसी कारणवश उस दिन हनुमान जी को भोग नहीं लगा सकी थी। तो हनुमान जी को भोग लगाए बिना वह स्वयं भी भोजन कैसे करती। तो उस दिन अंजलि सूर्य छिप जाने पर भूखी ही सो गई थी। अगले मंगलवार तक हनुमान जी को भोग लगाए बिना उसने भोजन नहीं करने का प्रण ले लिया था। तो छह दिन तक अंजलि वह भूखी प्यासी रही। सातवें दिन मंगलवार को उसने हनुमान जी की पूजा करी, लेकिन तभी भूख प्यास के कारण वह बेहोश भी हो गई। हनुमान जी ने उसे स्वप्न में दर्शन देते हुए कहा कि उठो पुत्री, मैं तुम्हारी पूजा पाठ से बहुत ही प्रसन्न हो गया हूँ, संतुष्ट हूँ, तुम्हें सुंदर योग्य सुपुत्र होने का वर देता हूँ। ऐसा कह करके हनुमान जी फिर स्वप्न में अंतर्ध्यान हो जाते हैं। तभी अंजलि की बेहोशी दूर हो जाती है। उसने जल्दी से उठ करके हनुमान जी को फिर से भोग लगाया, स्वयं ने भोजन ग्रहण किया। हनुमान जी की कृपा से नौ माह के बाद अंजलि ने एक सुंदर पुत्र को जन्म दिया। मंगलवार को जन्म लेने के कारण उस बच्चे का नाम मंगल प्रसाद रखा गया। कुछ दिनों के बाद अंजलि का पति केशव दत्त भी घर लौट आया। उसने आंगन में खेलते एक मंगल को देखा तो अंजलि से पूछा, यह सुंदर बालक किसका है? तब अंजलि ने प्रसन्न होते हुए हनुमान जी के दर्शन देने और पुत्र प्राप्त होने का वह वरदान देने की सारी बातें बताई। लेकिन केशव दत्त को उसकी बातों पर विश्वास नहीं हो पाया। उसके मन में पता नहीं कैसे यह कलुषित विचार आ गया कि अंजलि ने उसके साथ विश्वासघात किया है और अपने पापों को छिपाने के लिए वह अब झूठ बोल रही है। केशव दत्त ने उस बच्चे को मार डालने का संकल्प ले लिया। एक दिन घर से बाहर कुछ दूरी पर बने कुएं पर केशव दत्त स्नान के लिए गया। मंगल भी उसके पीछे पीछे कुएं पर चला गया। केशव दत्त ने स्नान के बाद मंगल को उठा करके उस कुएं में डाल दिया और चुपचाप घर लौट आया। अंजलि ने उसके साथ मंगल को नहीं देखा तो पूछा कि मैंने मंगल को आपके पीछे जाते हुए देखा था, वह आपके साथ लौटकर क्यों नहीं आया? तब केशव दत्त ने कहा कि मंगल तो कुएं पर मेरे पास नहीं पहुंच पाया था, वह कहीं खेलने चला गया हुआ। अभी केशव दत्त ने यह बात कही ही थी कि तभी मंगल दौड़ता हुआ घर लौट आया। केशव दत्त मंगल को देखकर बुरी तरह से हैरान हो उठा। उसी रात हनुमान जी ने केशव दत्त को स्वप्न में दर्शन देते हुए कहा, तुम दोनों के लिए मंगलवार के व्रत से प्रसन्न होकर के पुत्र जन्म का वर मैंने ही दिया था, फिर तुम अपनी पत्नी को कुलटा क्यों समझते हो? ऐसा कह करके हनुमान जी फिर अंतर ध्यान हो जाते हैं। तभी बिस्तर से उठ करके केशव दत्त ने दीपक जला करके रोशनी की और अंजलि को जगा करके उससे क्षमा मांगते हुए स्वप्न में हनुमान जी के दर्शन देने की सारी बातें बताई। उसने अपने बेटे को हृदय से लगा करके बहुत ही प्रेम किया। उस दिन के बाद सभी आनंद पूर्वक रहने लगे। मंगलवार का विधि व्रत व्रत करने से उसके घर में सभी दुख कष्ट नष्ट हो गए। इस तरह से जो भी स्त्री पुरुष पूर्ण श्रद्धा और विधि पूर्वक मंगलवार का व्रत करके इस व्रत कथा को श्रद्धा पूर्वक सुनते हैं, हनुमान जी उसके सारे दुख कष्ट दूर करके उसके घर में धन संपत्ति का भंडार भर देते हैं और उसकी मनोकामनाएं भी पूरी करते हैं।
एक कथा धर्म ग्रंथों के अनुसार इस प्रकार से आती है कि अमरावती नगरी में एक बुढ़िया रहती थी, वह भी मंगलवार का व्रत करके मंगल देवता की नियमित पूजा करती थी। तो मंगलवार को सूर्योदय के समय उठकर स्नान आदि से निवृत्त होकर के मंगल देवता की पूजा किया करती थी, लेकिन उस बुढ़िया के मंगलवार का व्रत करने का अलग ही तरीका था। उस दिन वह घर आंगन को गाय के गोबर से लिपती नहीं थी। उस बुढ़िया का एक पुत्र था मंगोलिया। मंगलवार को उसका जन्म होने के कारण उसने अपने पुत्र का नाम मंगोलिया रख दिया था। तो उस बुढ़िया को मंगलवार का व्रत करते हुए कई बरस हो गए थे। एक दिन मंगल देवता ने उस बुढ़िया की भक्ति की परीक्षा लेने का विचार किया तो साधु का वेश धारण करके मंगल देवता उस बुढ़िया के घर पहुंचते हैं। दरवाजे पर खड़े होकर साधु ने पुकारा कि नारायण नारायण। बुढ़िया बाहर आई तो साधु ने कहा कि हम बहुत दूर की यात्रा करते हुए इस नगर में आए हैं, जोरों की हमको भूख लगी है, लेकिन हम स्वयं भोजन बना करके खाते हैं। हमारे लिए अपने घर के आंगन में थोड़ी सी जगह लीप दो तो हम भोजन बना करके खा लेंगे। तो साधु की बात सुनकर के बुढ़िया ने कहा कि महाराज, मैंने मंगलवार का व्रत किया है, मंगलवार को मैं घर आंगन नहीं लीपती हूँ, भोजन सामग्री मैं आपको दे देती हूँ, आप स्वयं थोड़ी सी जगह लीप करके भोजन बना लीजिए। साधु ने फिर बुढ़िया से आंगन लीपने का आग्रह किया तो वह बुढ़िया बोली कि महाराज, मैं अपने व्रत के कारण आंगन नहीं लीप सकती हूँ, आप इसके अलावा जो भी आदेश देंगे मैं उसे अवश्य पूरा करूंगी। तब साधु ने बुढ़िया से ये तीन वचन भरवा लिए। उसके बाद साधु ने बुढ़िया से कहा कि अपने उस पुत्र से कहो कि आंगन में मुंह के बल लेट जाए इस और इसकी पीठ पर भोजन बनाकर हम अपनी भूख शांत करेंगे। तो साधु की बात सुनकर के बुढ़िया भय से कांप उठी, लेकिन अपने वचन से पीछे वह नहीं हटी। साधु ने मंगोलिया को जमीन पर लेटा करके उस पर चूल्हा रख करके अग्नि जलाई। जलते हुए चूल्हे को देखकर बुढ़िया वहां स्थिर न रह सकी और मंगल देवता का स्मरण करते हुए अपने पुत्र की सुरक्षा की प्रार्थना करती हुई आंगन से बाहर चली गई। कुछ देर में भोजन तैयार हो गया तो साधु भोजन लेकर के द्वार पर बैठी बुढ़िया के पास पहुंचा। साधु ने कहा कि भोजन तैयार हो गया है, अब तुम अपने लड़के को बुला लो, वह भी हमारे साथ भोजन कर लेगा। तो बुढ़िया को इस आशंका से बुरी तरह भयभीत हो रही थी कि भोजन पकाते समय अग्नि की जलन से मंगोलिया के प्राण तो निकल, निकल गए होंगे। तो बुढ़िया ने साधु से कहा कि महाराज, इतनी देर अग्नि के ताप से मेरा बेटा जीवित कहाँ रहा होगा, आप ही भोजन कर लीजिए, मैं तो अपने मरे हुए पुत्र के अंतिम संस्कार की तैयारी करती हूँ। तभी साधु ने कहा कि अरे तुम कैसी अशुभ बातें कर रही हो, एक बार भीतर जाकर अपने बेटे को यहाँ बुलाओ तो सही। अच्छा, तुम भीतर नहीं जाती हो तो यहीं से आवाज़ दे करके उसे बुला लो। तब उस बुढ़िया ने कांपते हुए हृदय से मंगोलिया कह करके आवाज़ लगाई। मंगोलिया वह हंसता हुआ बाहर आ गया। अपने बेटे को देखकर बुढ़िया बहुत ही प्रसन्न हो गई। उसकी पीठ पर जलने का कोई निशान तक भी नहीं था। बुढ़िया उस चमत्कार से हैरान रह गई थी।
तो उसने साधु के चरण स्पर्श करते हुए कहा कि महाराज, मेरे बेटे को लंबी आयु का आशीर्वाद देते हुए कृपया यह आप बताइए कि यह चमत्कार कैसे हो गया है। तभी मुस्कुराते हुए साधु ने अलौकिक रूप से अपना वेश परिवर्तित कर लिया और मंगल देवता के रूप में परिवर्तित होकर के कहते हैं, मैं तुम्हारे मंगलवार के व्रत करने और पूजा पाठ करने से अति प्रसन्न हो गया हूँ। तुम मेरी परीक्षा में पास हो गई हो। मैं तुम्हारे पुत्र को लंबी आयु के साथ साथ धन संपत्ति से संपन्न रहने का वरदान भी देता हूँ। यह कहकर के मंगल देवता अंतर्ध्यान हो जाते हैं। उसके बाद बुढ़िया के जीवन में सभी तरह के सुखों का समावेश हो गया। उसके घर में धन संपत्ति के भंडार भर गए। मंगलवार का विधि पूर्वक श्रद्धा पूर्वक व्रत करते हुए बुढ़िया अपने पुत्र के साथ आनंद पूर्वक जीवन यापन करने लगी थी। तो मित्रों, आशा करता हूं कि आपको हमारी यह ज्ञानवर्धक जानकारी पसंद आई होगी। यदि आपको पसंद आई हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक व शेयर अवश्य करिए। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण मित्रों, फिर मिलेंगे।